नमस्कार मैं हूं नमीदा विग नुज में नाइन में आपका स्वाबत है विधान सवामे सत्ता पक्ष के नेताओं पर तेजस्वी यादब के कमेंट के बाद अब बीजेपी जो नेता है वो तेजस्वी यादब पर हमलावर हो गई है तेज़स्वी यादब पर शुशील कुमार मोधी ने भी ट्ट कर तेज़स्वी यादब को आड़े हाथ हो लिया है उन्होंने कहा है कि तेज़स्वी यादब को अपने पिता से लागया दब से पूछना चाहिए कि आर जैटी में कई बड़े योगिय विधायक होते हुए मि में लालो पशाद यादव ने राबडी देवी को मंत्री बनाया था उन्होंने ट्वीच कर कहा है कि राबडी देवी को इंग्लीस तो छोड़िये हिंदी पढ़ना और बोलना तक नहीं आता है ऐसे में उन्होंने टिजस्वी यादव को नसीहत तक दे डाली कि जिनके खुद की घर सीसे की होते हैं उन्हें दूसरों पर पत्थर नहीं फेडना चाहिए बता दे कि दिते सुंबार को विधान सबास सत्र में अध्यक्ष महोदे के इजाज़त पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने गन्ना अध्योग के बारे में कुछ सवाल कर रहे थे लेकिन जो सत्र पक्ष के विधायक है वो उन्हें बोले नहीं दे रहे थे बार बार प्रोका टोकी कर रहे थे उस पर तेजस्वी यादव ने अपना हापा खो दी और कुछ ऐसा बोल गए जिससे की हंगामा बज़ गया सदन ले उन्होंने कहा कैसे लोग आ जाते हैं कैसे क मंत्री बना दिया जाता है इसको सत्ता पक्ष है बहुत ही बोख लाग इसका विरोध करने लगिंगे उन्होंने सत्ता पक्ष के जो विधायकी है वो कर दे कि आसे सब्धों का प्रेयोग नहीं कर्णा च 20 करना चाहिए था उसके साथ ही जब अभी वर्तमान के रास्वा सां और पुग मुख मंतरी शुशिल कुबार मोधी ने इसे आरे हातों लिया और ट्वीट कर डाला कि उन्हें इस तरह से कह रहे हैं उनके जो सत्ता पक्ष के मंतरियों के लिए वो ऐसे सब्दों का प्रियोग किया हैं उनको नहीं करना चाहिए था उन्हें अपने पिता लालुक क्यों मुख मंतरी बनाया है क्योंकि राभी देवी को इंग्लीस तो छोड़िये उनको हिंदी पढ़ना और बोलना तक नहीं आता लिखना तक नहीं आता तो ऐसे में जो विधान सभा में जो बीते दीनों सौंबार को हुआ उसके लिए कर बहुत हंगामां बचा हुआ तो ऐसे तो बावम खबरों के लिए बने रहे चैनल के साथ आप देख रहे थे विव्यूस नाइट